नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें सूरदास जी के पद के पहले तीन प्रश्न उत्तरों की चर्चा करेंगे। ठीक है? तो पहला प्रश्न है कि बालक श्री कृष्ण जी किस लोभ के कारण दूध पीने के लिए तैयार हुए? तो एक चीज़ कह दूँ कि इस बार प्रश्न उत्तर लिख नहीं पाया तो मौखिक तौर पर ही चर्चा करेंगे और उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आ जाएँगे। तो बच्चों, माता यशोदा जी कृष्ण जी से बार बार कहती थी कि दूध, ठीक है, दूध पीने से तुम्हारी चोटी बलराम जी की चोटी की तरह लंबी और मोटी हो जाएगी। तो कृष्ण जी अपनी चोटी को बड़ी होता देखना चाहते थे। इसी लोभ के कारण, इसी लालच के कारण वे दूध पीने को तैयार हो गए थे। जैसे बच्चों को भी कहा जाता है, बेटा, है ना, बाहुबली बनना है है ना तो दूध पियो तो ये चीज़ें। ठीक है बच्चों? तो इसी कारण कि बाल लंबे हो जाएँगे।
आयो रे आयो रे बा।
दूसरा प्रश्न है, श्री कृष्ण जी अपनी चोटी के विषय में क्या क्या सोच रहे थे? तो बच्चों, श्री कृष्ण जी अपनी चोटी के बारे में सोच रहे थे कि बार बार दूध पीने पर भी यह आज भी छोटी की छोटी ही है। ठीक है? कि कितनी बार मोही दूध पियत भाई, यह अजू ही है छोटी, कि बार बार दूध पीने पर भी यह छोटी की छोटी है, ही है। तो माँ कहती थी कि दूध पीते रहने से यह मोटी और लंबी हो जाएगी बलराम भैया की तरह। बार बार बालों में कंघी करने, ठीक है, गूंथने आदि से यह बड़ी हो जाएगी, परंतु ऐसा हुआ क्यों नहीं? ठीक है, तो मतलब उनका कृष्ण जी का यही सोचना था कि चोटी लंबी हो जाएगी, मोटी हो जाएगी, ठीक है, तो कंघी करने से, गूंथने से और बड़ी हो जाएगी, परंतु ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, उन्हें था कि नागिन की तरह जमीन पर लोटेगी, रेंगेगी, पर कुछ नहीं हुआ। तो बच्चों, तीसरा प्रश्न है कि दूध की तुलना में श्री कृष्ण जी कौन कौन से खाद्य पदार्थ को अधिक पसंद करते हैं? ये आपको भी पता है। जहां उन्होंने बोला एक जगह कि मुझे कांचो दूध पियावत पची पची देतना माखन रोटी। तो बच्चों, दूध की तुलना में श्री कृष्ण जी माखन और रोटी अधिक पसंद करते हैं, ये इस पद के आधार पर हमें पता लगता है। ठीक है बच्चों, धन्यवाद। तो अगली वीडियो में प्रश्न उत्तर चार पाँच छः की चर्चा करेंगे। धन्यवाद। कोई शंका हो पूछ लेना।